किचन में मौझूद ये 5 चीजे दिलाएंगी फैटी लिवर से छुटकारा, जाने सेवन का तरीका फैटी लिवर की समस्या का सही समय पर उपचार न करने से लिवर खराब होने का भी खत्रा रहता है इसके कारण व्यक्ति की जान भी जा सकती है Fatty Liver की समस्या को ठीक करने के लिए खान पान और जीवन शली में बदलाफ करना बहुत जरूरी है आपको बता दे कि हमारे किचन में ऐसी कई चीजे मौजूद हैं जो Fatty Liver की समस्या को ठीक करने में बहुत कारगस आबित हो सकती है Fatty Liver की समस्या दूर करने के लिए 5 Kitchen Ingredients Fatty Liver के इलाज में काफी प्रभावी होते हैं हल्दी Liver की कार्यक शमता में सुधार करती है और Liver में Fat को एकठा होने से रोकती है इसके लिए आप एक गिलास पानी या दूट में एक चम्मच हल्दी मिला कर पी सकते हैं NIMBU NIMBU Vitamin C और Antioxidants से भरपूर होता है जो शरीर से टॉक्सिंस को बाहर निकालने में मदद करता है NIMBU का सेवन करने से लिवर और पेट को स्वस्थ रखने में मदद मिलती है इसके लिए आप एक गिलास पानी में एक नीमबू का रस निचोड़ कर दिन में दो बार पिए ऐसा करने से लिवर में जमा फैट को कम करने में मदद मिलेगी लहसुन फैटी लिवर की समस्या को दूर करने लहसुन बहुत कारगः है ये शरीर में एंजाइम रिलीज करता है जो लिवर में जमा टॉक्सिंस को बाहर निकालने में मदद करते हैं लहसुन में मौझूद एंटि ओक्सीडेंस लिवर में जमा फैट को तोड़ने में मदद करते हैं इसके लिए आप रोजाना सुबह खाली पेट दो से तीन कली लहसुन का सेवन कर सकते हैं सेव का सिर्का सेव का सिर्का हमारे किचन में मौझूद सामगरी है जिसका इस्तिमाल कई समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है फैटी लिवर की बीमारी में सेव का सिर्का बहुत प्रभावी घरेलू उपचार है ये लिवर में जमा फैट को कम करने के साथ ही लिवर की कार्यक्षमता को भी सुधारता है सेप का सिर्का लिवर की सूजन को कम करने में भी मदद करता है इसके लिए आप एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच सेप का सिर्का मिलाएं इससे दिन में दो बार भोजन से पहले पिएं ऐसा करने से आपको fatty liver की समस्या से जल्द छुटकारा मिल सकता है Green tea Green tea antioxidants से भरपूर होती है जो liver की कार्यक्षमता में सुधार करने में बहुत प्रभावी है Green tea में मौजूद ketachin liver में fat को एकठा होने से रोपता है Green tea का सेवन करने से शरीर और liver में जमा fat कम होता है Fatty liver के मरीजों को नियमित रूप से green tea का सेवन करना चाहिए Liver में खराबी होने पर आपके पैरों में दिखने वाले लक्षन Liver से जुड़ी परेशानी की शुरुआती स्टेज पर दिखने वाले लक्षन लगभग न के बराबर होते है लेकिन जैसे ही शरीर में ये समस्या बढ़ने लगती है वैसे ही इसके लक्षन भी गंबीर होने लगते है Liver में खराबी आने पर पेट में दर्द, सूजन, अपच, भूप की कमी, स्किन का पीला पढ़ना जैसे लक्षन दिखाई देते हैं लेकिन हाल ही में एक शोध में इस बात की पुष्टी हुई है कि लिव में खराबी आने पर आपके पेरों में भी कुछ लक्षन दिखाई दे सकते हैं इन लक्षनों को नजर अंदाज करना आपकी सेहत पर भारी पढ़ सकता है आपके पेरों में दिखने वाले ये लक्षन भी लिव में खराबी की संकेत हो सकते हैं एक पेरों में सूजन पेरों में सूजन तो वैसे कई कारणों से हो सकती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब लिव अपना काम सही धंग से नहीं कर पाता है तो शरीर में विशाक पदार्थ जमा होने लगते हैं इन विशाक पदार्थों का निर्मान शरीर के निचले हिस्से में ज्यादा होता है इस्थिती को peripheral edema भी कहा जाता है इसकी वज़े से आपके पैरों में गंभीर सूजन हो सकती है लंबे समय से पैरों में सूजन की समस्या को भी लिव में खराबी का संकेत माना जाता है 2. पैरों में गंभीर दर्द पैरों में दर्द की समस्या भी लिव में खराबी के कारण हो सकता है दरसल शरीर के निचले हिस्से में विशाथ पदार्थों के बढ़ने से आपको peripheral edema की समस्या हो सकती है इसके कारण आपको पैरों में तेज दर्द की समस्या हो सकती है 3. पैर के तलवे में खुजली पैर के तलवे में लंबे समय से खुजली होना भी लिव में खराबी का लक्षन माना जाता है लिव में खराबी के कारण hepatitis की समस्या हो सकती है इसकी वज़े से आपको हाथ और पैर के तलवों में खुजली की परेशानी बढ़ जाती है 4. पैरों में सुन्नता Hepatitis C infection के कारण आपको पैरों में सुन्नता, जुन-जुनी जैसी परेशानिया हो सकती है इस समस्या को पैरस्टेसिया के नाम से भी जाना जाता है लिव में खराबी की समस्या के कारण आपकी तंत्रिकाओं में परेशानी हो सकती है जिसके कारण जंजनाहट और सुन्नता की समस्या हो सकती है पैरों और तलवों में दिखने वाले ये लक्षन लिव में खराबी की संकेत माने जाते है लिव को हेल्दी रखने के लिए आपको डाइट का विशेश ध्यान रखना चाहिए मौसमी फल और सबजियों का सेवन लिव के लिए बहुत फाइदेमंद होता है आप इन्हें डाइट में जरूर शामिल करें स्टैमिना को बूस्ट कर सकती है ये 5 आयुर्वेदिक जड़ी बूटिया दिनभर रहेंगे एनरजेटिक क्या आप दिनभर ठका हुआ महसूस करते हैं? क्या थोड़ा सब काम करने पर ही आपकी सांस फूलने लगती है? अगर हाँ, तो ये स्टैमिना की कमी के लक्षन हो सकते हैं स्टैमिना की कमी होने पर व्यक्ति शारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर और ठका हुआ करता है ऐसी कई आयुर्वेदिक हर्प्स हैं, जो नेचुरल तरीके से स्टैमिना बूस्ट कर सकती हैं सबसे खास बात ये है कि इन जड़ी बूटियों का सेवन करने से कोई साइड एफेक्ट भी नहीं होता है तो चलिए जानते हैं स्टैमिना बढ़ाने वाली हर्प्स कौन सी हैं? स्टैमिना बढ़ा सकती है ये पांच आयुर्वेदिक हर्प्स शतावरी आयुर्वेद में शतावरी का प्रयोग कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है शतावरी में एंटि आक्सीडेंस मौजूद होते हैं जो शरीर को फ्री रिडिकल्स से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करते हैं शतावरी का सेवन करने से स्टैमिना और उर्जा को बढ़ाने में मदद मिलती है इसके लिए आप शतावरी पाउडर का सेवन दूद के साथ कर सकते हैं अश्वगंधा अश्वगंधा का आयुर्वेद में खास महत्वब बताया गया है अश्वगंधा अटियोक्सीडेंस से भरपूर होता है जिससे शरीर में और जा का स्टर बढ़ाने में मदद मिली है अश्वगंधा का सेवन करने से स्टैमिना बूस्ट होता है और मसल रिकवरी में भी मदद मिलती है इसके लिए सोने से पहले एक चम्मज अश्वगंधा पाउडर का सेवन दूद की साथ कर सकते हैं शिलाजीत शिलाजीत का इस्तिमाल स्टेमिना बढ़ाने के लिए प्राचीन समय से किया जाता है शिलाजीत में एफरोडी से एक गुण मौजूद होते हैं, जो सेक्सूल पौव को बढ़ाते हैं शिलाजीत का सेवन करने से स्टेमिना और एनरजी बढ़ाने में मदद मिलती है तुलसी तुलसी में कई उशदिया गुण मौजूद होते हैं आयूर्वेद में तुलसी का इस्तेमाल स्वास्थिय संबंधी कई समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तुलसी स्टेमिना बढ़ाने में भी फायदे मंद है। Journal of Ayurved and Integrative Medicine के अनुसार तुलसी शारीरिक और मानसिक स्वास्थिय को बहतर बनाने में मदद करती है। ब्राहमी ब्राहमी और शदिया गुनों से भरपूर हर्ब है। ब्रमी न सिर्फ दिमाग तेज करती है बलकि स्टेमिना को भी बूस्ट करती है। ब्राहमी का सेवन करने से शरीर की उर्जा बढ़ती है और ठकान दूर होती है। अगर आप भी खुद में स्टेमिना की कमी महसूस करते हैं तो इन आयूरवेदिक हर्प्स का सेवन कर सकते हैं। इनका सेवन करने से आपके शरीर में उर्जा का स्तर बढ़ेगा और आप एक्टिव महसूस करेंगे। ब्लड शुगर कंट्रोल करने के ये आयूरवेदिक चूर्म। डाइबिटीज एक ऐसी लायलाज बीमारी है जिसका कोई परियापत इलाज उपलब्ध नहीं है। डाइबिटीज को कंट्रोल करने का बेस्त तरीका है ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करना। डाइबिटीज के मरीजों पर हुई कई रिसर्च में ये बात सामने आई है कि बलड शुगर लेवल को कंट्रोल करके ही इस लाइलाज बीमारी से बचा जा सकता है बलड शुगर को एकसरसाइज और डाइट से कंट्रोल किया जा सकता है इसके अलावा आयुरवेदिक नुस्को से भी बलड शुगर लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है बलड शुगर कंट्रोल करने के ये आयुरवेदिक चूर्म जामुन 10 ग्राम, बिल्द 10 ग्राम, चिरायता 10 ग्राम, मधुनाशिनी 20 ग्राम, ट्रिकटु 20 ग्राम, पिपपली 10 ग्राम, निर्गुंडी 5 ग्राम, पुननवा 10 ग्राम, आवला 10 ग्राम, गुडुची 20 ग्राम, घूमी अमलकी 15 ग्राम, इन सभी चीजों को दी गई मात्रा मे अच्छे से मिला ले ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए आप इस आयुर्वेदिक चूर्ण का सेवन रात को सोने से पहले गर्म पानी के साथ कर सकते हैं एक बार इस चूर्ण को सिर्फ एक चम्मच ही खाएं क्यूं फाइदे मंध है ये आयुर्वेदिक चूर्ण? इस आयुर्वेदिक चूर्ण का सेवन करने से हिबा 1C को स्वस्थ बनाने और ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रखने में मदद मिलती है Blood sugar level control रहने से diabetes को भी नियंत्रत करने में मदद मिलती है Blood sugar control करने के अन्य आयूरवेदिक powder, मेथी और हल्दी का पानी इस आयूरवेदिक चूर्ण के अलावा आप blood sugar level को control करने के लिए मेथी और हल्दी के पानी का भी सेवन कर सकते हैं Blood sugar control करने के ये सुबह एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच हल्दी और मेथी पाउडर मिलाकर सेवन करें खाने के बाद करें soft का सेवन Diabetes के मरीजों को blood sugar level control करने के ये खाने के बाद एक छोटा चम्मच soft का सेवन करना चाहिए खाने के बाद थोड़ी सी सॉफ का सेवन करने से बलड शुगर लेवल को कंट्रोल करने और मीठा खाने की क्रेविंग को खत्म करने में मदद मिलती है